अस्सलाम वालेकुम तो आज हम बना रहे हैं पालक पनीर। मैंने यहाँ पर दो गड्डी पालक लिया है, उसको अच्छे से वॉश करके उबाल लिया था और उसे ठंडा करके पीस लिया है दरदरा। अब हम एक कढ़ाई लेंगे। मैं यहाँ पर घी का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहे तो तेल भी ले सकते हैं। घी जैसे अच्छे से गर्म हो जाए, हमें इसमें सूखी लाल मिर्च, मैंने यहाँ पर दो सूखी लाल मिर्च ली है, तेज़पत्ता, बड़ी इलायची, छोटी इलायची और काली मिर्च के दाने, चार पाँच, और एक छोटा चम्मच ज़ीरा।
इसे थोड़ी देर भुनने के बाद हम इसमें हींग डाल देंगे चुटकी भर, क्योंकि हींग जल्दी पक जाता है इसलिए। और बिल्कुल बारीक कटे हुए प्याज, मैंने दो प्याज का इस्तेमाल किया है मीडियम साइज़ की। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें अब मैं डालूँगी जिंजर गार्लिक का पेस्ट एक चम्मच। इसके बाद इसे हम बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक प्याज को अच्छे से भुनेंगे। जब तक प्याज गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते हमें इसे भूनते रहना है हाई फ्लेम पे। अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। मैंने टमाटर को अच्छे से पीस लिया है, मैंने चार टमाटर का इस्तेमाल किया है। और अब हम इसमें टमाटर मिक्स कर देंगे और साथ ही इसमें मसाले भी। सबसे पहले हम डालेंगे टू टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ चिल्ली पाउडर। आप अपनी मिर्ची अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। अब मैं इसमें नमक डालूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब हमें इसे हिलाकर अच्छे से मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब हम इसे फिर से एक बार हिलाएंगे और इसके बाद हमने जो पालक अलग से पहले पीसा था हम इसमें ऐड कर देंगे। गैस की फ्लेम को कम रखना है वरना पालक उछलता बहुत है। और हमें इसमें थोड़ा सा पानी एक्स्ट्रा डालना है, बिल्कुल पानी नहीं करना है इसमें। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर आधा कप का पानी का इस्तेमाल किया और इसे रख दूँ क्योंकि ये पकने के बाद थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा। अब हम इसे ढक देंगे 20 से 25 मिनट मीडियम फ्लेम पर और बीच बीच में इसको हिलाते रहेंगे। चलो जब तक हम ये पक रहा है तब तक हम पनीर को अलग से सौते कर लेते हैं। मैंने करीब 300 ग्राम पनीर का इस्तेमाल किया है, उसे बड़े बड़े क्यूब्स में काट दिया और इसे मैं हल्का सा गोल्डन ब्राउन करूँगी पनीर को। उससे थोड़ा डिफरेंट टेस्ट आता है, बाहर से क्रंची और अंदर से सॉफ्ट सा। आप चाहे तो बिना इसको सौते करे भी पनीर को पालक पनीर में ऐड कर सकते हैं। हमारे पनीर बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, आप देख सकते हैं कितने सुंदर लग रहे हैं। अब हमारा पालक पनीर भी रेडी हो गया। अब हम इसमें पनीर ऐड कर देंगे और पालक पनीर में हल्का सा नमक और ऐड करूँगी मैं क्योंकि मुझे कम लग रहा था, और साथ ही चुटकी भर गरम मसाला। और इसके लिए फिर इसे पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देंगे पनीर के साथ, ताकि पनीर पालक का रस पी जाए। और आप देख सकते हैं ये कितना सुंदर लग रहा है, ये खाने में भी उतना ही टेस्टी है। I hope ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करके बताना कि नेक्स्ट रेसिपी आपको किस चीज़ की चाहिए। Thank thank.